तलाशी ले, मगर ये तलाशी कई हफ्तों बाद हो रही थी। जब पुलिस Amarjit के घर जाती है तो घर के अंदर की स्थिति देखकर कहीं से भी नहीं लग रहा था कि लोग अपनी मर्जी से घर छोड़कर गए हैं, क्योंकि घर के अंदर कपड़े अभी भी वॉशिंग मशीन में पड़े हुए थे, जबकि कुछ खाना टेबल पर पड़ा हुआ था। Amarjit के जो दो छोटे बच्चे थे, उन दोनों के ही कपड़े यूं ही कमरे में पड़े हुए थे। यहां तक कि नैन्सी की मां Charanjit Kaur के भी कपड़े वहीं पड़े थे। इतना ही नहीं, Charanjit Kaur अक्सर गुरु ग्रंथ साहिब अपने साथ लेकर चलती थीं, मगर ये पहली बार था जब उनका गुरु ग्रंथ साहिब वहीं टेबल पर पड़ा हुआ था। टेबल पर गुरु ग्रंथ साहिब को देखकर ओनकार वर्मा पुलिस वालों को बताता है कि मां सब कुछ छोड़ सकती है, मगर वो गुरु ग्रंथ साहिब को छोड़कर इस तरह कभी नहीं जा सकती है। अभी पुलिस ये सब जांच कर ही रही थी कि पुलिस को कहीं से ये भी जानकारी मिलती है कि लंदन में ही रह रहे Amarjit के कुछ रिश्तेदारों को फ्रांस से एक लेटर आया है। कथित तौर पर यह लेटर Amarjit ने खुद लिखा था, जिसमें उसने लिखा था कि मैं परिवार के सभी लोगों को लेकर भारत आ गया हूं, क्योंकि मैं इंग्लैंड से बुरी तरीके से ऊब गया था। यह लेटर भले ही Amarjit के नाम से लिखा गया था, मगर Amarjit के रिश्तेदारों को यह बात हजम नहीं होती है, क्योंकि Amarjit अक्सर अपने हाथ से ही लेटर लिखा करते थे, मगर जो लेटर उन्हें मिला था वो कंप्यूटर से टाइप किया गया था। Amarjit Chohan और उनके परिवार वालों को गायब हुए एक महीने से ज्यादा बीत चुका था और अब तक पुलिस किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाई थी। हालांकि घर की तलाशी के दौरान जो कुछ हालात घर के अंदर देखने को मिले थे, उससे अंदाजा लग रहा था कि ये लोग अचानक से अपनी मर्जी से तो नहीं गए हैं। अगर अपनी मर्जी से गए होते तो घर के अंदर सामान यूं ही नहीं बिखरा होता। इसलिए ओनकार वर्मा द्वारा Amarjit Chohan समेत पूरे परिवार के अपहरण की आशंका जताए जाने के बाद स्थानीय पुलिस अब इस पूरे केस को 21 मार्च 2003 को Scotland Yard's serious crime group को सौंप देती है। Scotland Yard serious crime group case अपने हाथ में लेने के बाद जांच आगे बढ़ाती है, मगर कई हफ्तों की जांच के बाद भी उसके हाथ कुछ नहीं लगता है। पूरा चौहान परिवार फरवरी महीने में गायब हुआ था और अब आ चुका था अप्रैल 2003। कंपनी को नए मालिक हैंडल कर रहे थे, जबकि कंपनी के पुराने मालिक यानी Amarjit Chohan और उनके परिवार का कोई अता पता नहीं लग रहा था। पुलिस ये कोशिश में लगी हुई थी कि कम से कम ये तो पता चल जाए कि आखिर वो भारत भी गए हैं तो वहां सही सलामत पहुंच गए हैं। इस सिलसिले में इंग्लैंड की पुलिस भारत में भी एजेंसियों से संपर्क करती है, लेकिन पता चलता है कि Amarjit भारत में ना तो अपने गांव और ना ही किसी रिश्तेदार के यहां लौटे हैं। पुलिस की पूरी मेहनत एक तरफ थी, मगर दूसरी तरफ बस नाकामी ही नाकामी थी। पुलिस को समझ नहीं आ रहा था कि आखिर इस केस को कैसे सॉल्व किया जाए। तभी अप्रैल महीने में ही पास के समुद्र किनारे एक लाश मिलने की खबर पुलिस को मिलती है। जांच पड़ताल के बाद खुलासा होता है कि वो लाश किसी और की नहीं बल्कि Amarjit Chohan की है।
ओनकार वर्मा भी इस लाश की पहचान Amarjit चौहान के रूप में ही करता है। इस लाश के मिलने से केस ने अचानक से नया रूप ले लिया था। अब तक पुलिस जो ये मानकर चल रही थी कि Amarjit चौहान कहीं चैन की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, मगर असल में तो उनकी ज़िंदगी ही छिन चुकी थी। Amarjit की लाश मिलने से इतना तो साफ़ हो गया था कि अब तक जो ये ताना बाना बुना गया था कि Amarjit देश छोड़कर भाग गए हैं, वो पूरी तरीके से झूठ है। पुलिस अब पूरी तरह हरकत में आती है और इस केस को सॉल्व करने के लिए सैकड़ों पुलिसकर्मी लगा दिए जाते हैं। पुलिस को पहला शक उस व्यक्ति पर होता है जिसने Amarjit के गायब होने के अगले ही दिन Amarjit की कंपनी में आकर Amarjit द्वारा साइन किए हुए लेटर तथा ओनरशिप के डॉक्यूमेंट्स पेश करते हुए यह दावा किया था कि Amarjit ने यह कंपनी उसके हाथों में दे दी है। अब पुलिस इन लोगों की कुंडली निकलवाना शुरू करती है। कंपनी पर मालिकाना हक जताने वाले इस व्यक्ति का नाम था Kenneth Regan. Kenneth Regan भले ही अभी बिल्कुल मासूम बना फिर रहा था, मगर 1980s के आसपास ब्रिटेन में क्राइम की दुनिया में यह काफ़ी बड़ा नाम हुआ करता था। ये कुछ साल पहले तक इंग्लैंड का बहुत बड़ा ड्रग स्मगलर था। ड्रग स्मगलिंग के अलावा Kenneth Regan फर्जी पासपोर्ट, ह्यूमन ट्रैफिकिंग तथा कई और दूसरे इलीगल काम किया करता था। 1998 में लंदन पुलिस ने Kenneth Regan को फर्जी पासपोर्ट बनाने तथा ड्रग्स का बिज़नेस करने के लिए रंगे हाथों पकड़ा था। Kenneth Regan के पास से एक दो ग्राम नहीं, बल्कि पूरे 30 किलो हीरोइन बरामद किया गया था, जिसकी कीमत करोड़ों में थी। अनुमान के अनुसार वो अब तक लंदन में 2000 करोड़ रुपए से ज़्यादा का ड्रग्स बेच चुका था। इसके बाद Kenneth Regan पर मुकदमा दर्ज करते हुए केस चलाया जाता है। अदालत में गुनाह साबित होने के बाद उसे 20 साल जेल की सजा सुनाई गई थी, मगर जेल में रहते हुए Kenneth Regan पुलिस के सामने सरकारी गवाह बनने का ऑफ़र पेश करता है। बदले में वो अपनी सजा कम करवाने की शर्त रख देता है। पुलिस Kenneth Regan की ये शर्त मान लेती है और Kenneth Regan के खुलासे के आधार पर तथा इसके द्वारा दिए गए सबूतों की मदद से पूरे लंदन और ब्रिटेन के दूसरे हिस्सों में चल रहे कई बड़े ड्रग्स रैकेट का खुलासा करती है और बड़ी संख्या में अपराधियों को पकड़ती है। वादे के मुताबिक Kenneth Regan की सजा भी 20 साल से कम करते हुए 8 साल कर दी जाती है। सजा कम होने के बाद वो पुलिस की और भी कई केस में मदद करता है और बदले में उसकी सजा कम होती रहती है। आखिरकार Kenneth Regan सिर्फ़ तीन साल की सजा काटकर 2002 में जेल से बाहर आ जाता है। जेल से बाहर आने के बाद Kenneth Regan की।